sunnice news की इस वीडियो में आपका स्वागत है। Hyundai ने इंडोनेशिया में चल रहे ऑटो शो में Creta 2022 फेसलिफ्ट पेश की है। इसे चार वेरिएंट एक्टिव, ट्रेंड, स्टाइल और प्राइम में पेश किया गया है। ये कई लेटेस्ट फीचर और रिफ्रेश फ्रंट के साथ आई है। इसका फ्रंट ग्रिल बिल्कुल नया है। Hyundai Creta 2022 इंडोनेशिया के मार्केट में लॉन्च हो चुकी है। हालांकि अभी ये कंफर्म नहीं हुआ है कि इंडियन मार्केट में कब लॉन्च होगी। बता दें कि SUV का अपडेटेड मॉडल ज़्यादा एग्रेसिव डिजाइन और बेहतरीन लुक के साथ आया है। ऐसा लगता है कि यह Tucson SUV से इंस्पायर्ड है। इसका फ्रंट एंड Tucson से काफ़ी मेल खाता है। इसमें नया पैरामेट्रिक ज्वेल पैटर्न ग्रिल दिया गया है, जिसमें एलईडी डीआरएल दिए गए हैं। Creta 2022 फेसलिफ्ट में एलईडी हेडलाइट्स और एलईडी रियर कॉम्बिनेशन लैंप दिए गए हैं। हेडलाइट्स को जब टर्न ऑन किया जाता है तो बूमरैंग जैसे शेप में आ जाती है और बहुत ही आसानी से ग्रिल के साथ ब्लेंड हो जाते हैं। SUV में 17 inch diamond cut alloy wheels दिए गए हैं। फेसलिफ्ट के इंटीरियर डैश लेआउट में कोई चेंज नहीं किया गया है। फेसलिफ्ट ज़्यादा फीचर्स और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ आई है। इसमें 10.25 इंच का T F T L C D cluster दिया गया है, जो कि एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले सपोर्ट के साथ आता है। कार में पैनोरामिक सनरूफ, आठ स्पीकर के साथ premium sound system, blue link connectivity technology दी गई है। Creta 2022 फेसलिफ्ट में ventilated front seats, cooling glove box, ambient lighting, high gloss centre console जैसे फीचर हैं। न्यू जनरेशन SUV में advance driver assist system feature भी दिया गया है। ये feature blind spot monitoring, autonomous braking, left convergence detection जैसे कई ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम के साथ आता है। न्यू जनरेशन Hyundai Creta में चार सिलेंडर 1.5 लीटर स्मार्ट स्ट्रीम पेट्रोल इंजन दिया गया है, जो कि इंटेलिजेंट वेरिएबल ट्रांसमिशन सिस्टम के साथ आता है। इसमें 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन दिया गया है। इंजन 115 पीएस की मैक्सिमम पावर और 144 एनएम के पीक टॉर्क के साथ आया है, यानी कि Hyundai ने फुल पैक फीचर्स दे दिया है। अब जैसे ही ये कार इंडिया में आती है, हम पूरी जानकारी के साथ आपके सामने आएंगे। फिलहाल तब तक आप हमें कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि ये कार इंडिया में धमाल मचा पाएगी या नहीं। बाकी अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।